की आज लो डोस्तों आप लोग कैसे आजया है कि आप लोग ठीक होंगे तहाब सभी को करवाचत के धेर सहाह सुवक कामन आज हम बताएंगे इस वीडियो में कि सुहाग के समागरी में क्या क्या लेना चाहिए और पूजा के समागरी में क्या क्या लेना चाहिए चलिए वीडियो एस्टाइट करते हैं तो यहाँ पर देखिए सोला सिंगार में हम क्या क्या लिए हैं यहां पर लिए हैं लाल सारी, लाल यागुलाबी ले सकते हैं, चूरी, बिंदी, नेल पॉली, सिंदूर, और इसमें पहले से सोला सिंगार भड़ा हुआ है, विच्छिया, कंगी, सिंदूर, बिंदी, आयना, पैर रंगने वाला चूरी, इसमें सोला सिंगार भड़ा हुआ ह यहां पर लिए पुजा के समागरी में लिए करवाचत मता का फोटो पाथा सुनने वला भूख है और यहां पर लकडी के चौका ले लेंगे उस पर बिछाने के लिए करवाचत मता को बिराजमान करने के लिए चौका पर बिछाने के लिए लाल पीला कपड़ा यहां पर हम रेड कलर कपड़ा लिए है और यहां पर चन्नी छीपा थाली रोरी चंदन दिया यहां पर दो दिया है पहले से लगा हुआ है जन्नों यहां पर करवा टोटी वाला करवा और एक कल्सा लोटा कलावा लिए है पुरूई है बत्ति दिया जलाने के लिए गंगा जल यहां चंदन यह रोली गी दिया जलाने के लिए और यह सीख करवा में जल भड़ेंगे उसमें जो छेट बना रहता है उसे बंद करने के लिए उसके बार आप चार परगार के फ़ल ले सकते हैं तो यहां पड़म गेहू लिए हैं चावल भी है इसके पास गेहू नहीं फोटू करवा चत्मता को अस्थापना कराएंगे अश्मिय यहां पर लिए है चुरा है को बारें फोटोड़ करवाचत्मता को hij अस्थापना कराएंगा अ-थे हैं कि उसके बात करवाई भरने ए इसवाम कर्वा ने के लिए लिए एक करवा में झौल भरेंगे और एक करवा में नाज़ ज लो holy आश руणिया आशे और करवा स्कोर छान ली जोभी फूल आपके बास ज़ो भी फूल तो घंदा का गुलाब का और दो जोभी पूले सकते चर्छाने के लिए तो यहां पर दिखा दिए सुहाग का सोला सिंगार और पूजा समागरी यह सब तो फ्रेंज मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट मक्स में जरूर बताईएगा और मेरे चैनल को लाइक एंड सस्क्राइब करना न भूले तो देख लीजिए यही सब सोला सिंगार में चरता है यही सब पूजा समागरी में यही सब करवा चत्माता को चरहाया जाता है आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे अगले वीडियो